तो वेरी गूट इवनिंग तो एवरीवन मैं प्रगेस आपका मैस में अंतार आज फिर लेकर आया हूँ एक इंपोर्टेंट न्यूज जैसा कि मैं आप सभी को बदा दू कि जितने भी एससी एस्पिरेंट्स जिन्हों ने एससी सी एचसल का एक्जाम दिया था उनकी आंसर की आउट हो गई हैं जो कि आप एससी के साइट पर देख सकते हैं जाकर जहां किलियरली मैंसर है कि अप्लोड 12th of October से 26th of October के बीच में हुआ था 12th of October से 26th of October के बीच में हुआ है और आज 5th November है मतलब SSC ने अपना जो प्रॉसेस है अब थोड़ा फास्ट कर दिया है और आपको यहां पर टेंटिव आंसर की मिल गई है तो जब इस आप राइट अप को डाउनलोड कर लेंगे आफटर डेट आपको वहां पर इस तरह का एक राइट अप मिलेगा जहां पर कुछ पॉइंट SSC ने मैंसन किये है जो कि यहां पर साब साब लिखा हुआ है मैंसन है कि 17-3 2020 आपको 19-3 2020, 12-10, 16-10, 19-10 और 21-26 को जो भी अलग-अलग सिफ्ट में SSC CHSL के एक्जामनेशन 4893 वैकेंसीज के लिए एक्जामनेशन हुए थे गाइस मैं आपको पता दू यह अभी टेंटिव वैकेंसीज है यहां पर कुछ कम जादा हो सकती है 4893 एप्रॉक्स इतनी वैकेंसीज के लिए एक्जामनेशन हुए थे तो जो अलग-अलग सिफ्ट थी आपकी इन अलग-अ के बाद आपको यह दो डेट्स आपको मैंसन की गई है कि आज भाई आज से यह 6 पीम से इनेबल हो जाएगा जहां से आप अपनी आंसर की देखो के उन आंसर की में कहीं भी आपको ऑबजेक्शन हो लाइक आपको लगता है कि आपका आंसर सही है लेकिन जो आंसर की में आं तो वहाँ पर हर एक objection के लिए 100 रुपीज आपको पे करना पड़ेगा अच्छा यह objection आप कब तक कर सकते हो 10th of number तक 5th of number से 10th of number के 6.00 तक आप इसका objection कर सकते हो तो kindly जाईए एक एक question पर focus करिए चेक करिए और objection करिए क्योंकि एक एक number केमती होता है फिक है यह मत सुचे कोई और objection करेगा तो भी आपके marks बढ़ जाएंगे अगर आपको लगता है कि आपका गलत है might be कि सभी लोग ना देख पाएं वो बारी की जो आप देख पा रहे हैं आपको अगर confidence है तो बिलकुल उसको चेक करें और उसके बाद objection क्लेम करें और इसके बाद क्या होगा क्योंकि यहां लिखा हुआ है कि after 10th of number के 6.00 पीम के बाद फिर जो भी objection आप करते हो फिर वो मान रहे हैं मेहंद्रा परवार से मेहंद्रा लाइब पर थैंक यू सो मच गाईज अल दी बेस्ट ओप आपका 2021 बहुत अच्छा जाएगा अल दी बेस्ट